नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं संन्यास का संयोग, धोनी और गांगुली वक्त के पहिए में घूमते दो पूर्व भारतीय कप्तान। जी हाँ, जब धोनी कप्तान बने और भारतीय क्रिकेट में छाए, सौरव गांगुली हाशिए पर गए और विदा हुए। आज धोनी विदा हो रहे हैं और गांगुली भारतीय क्रिकेट के प्रशासन की कमाल संभाल रहे हैं। चलिए आपको बताते हैं, सौरव गांगुली और Mahendra Singh Dhoni ये सिर्फ दो नाम नहीं बल्कि भारतीय क्रिकेट की पहचान है। दादा ने जहां हाशिए पर चल रही टीम को संवारा, नए खिलाड़ी तलाशे, उन्हें लड़ना सिखाया, तो Mahendra Singh Dhoni ने उस प्लेइंग इलेवन में जान फूंक कर कामयाबी की बुलंदी तक पहुंचाया। इसे संयोग कहा जाए या किस्मत का फेर, अलग अलग समय पर टीम की कमान संभालने वाले दोनों ही चैंपियन ईस्ट जोन से आते थे। जब गांगुली का सूरज अस्त हुआ तो टीम इंडिया की गद्दी रांची का राजकुमार संभाल रहा था और अब जब आज जब वो विदा हुए तो गांगुली BCCI के बॉस हैं। आपको बता दें, धोनी को धोनी बनाने का श्रेय सौरव गांगुली को जाता है। माही की खोज दादा ने कि रणजी के रण से निखर कर रांची का लड़का टीम इंडिया तक तो पहुंचा, लेकिन अभी खुद को साबित करना शेष था। बांग्लादेश के खिलाफ 2004 में अपनी पहली सीरीज में बुरी तरह फ्लॉप रहे। शुरुआती चार मैच में बल्ले से सिर्फ 22 रन ही निकले, मगर कप्तान गांगुली ने विश्वास बनाए रखा। पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज के दूसरे मुकाबले में नंबर तीन पर बल्लेबाजी के लिए प्रमोट किया। फिर जो हुआ उसे दुनिया वाकिफ है। जिस कप्तान ने अपनी पोजीशन का दांव लगा दी थी, पोजीशन पर दांव लगा दी थी, बाद में उन्हें सौरव गांगुली के साथ धोनी के विवाद की खबरें भी आई। हालांकि सारी अफवाह ही साबित हुई। आपको बता दें, सौरव गांगुली ने कई बार खुले मंच पर कहा कि तत्कालीन कोच ग्रेग चैपल ने उन्हें भारतीय टीम से बाहर किया। अपनी आत्मकथा a century is not enough में उन्होंने इसका जिक्र भी किया है। चैपल के कार्यकाल में न सिर्फ उन्हें कप्तानी गंवानी पड़ी बल्कि टीम से भी बाहर का रास्ता दिखाया गया। चयनकर्ताओं का इशारा भी साफ था कि सौ से अधिक टेस्ट मैच खेल चुके सौरभ को संन्यास ले लेना चाहिए। क्रिकेट इतिहास गवाह है कि दादा ने न सिर्फ वापसी की बल्कि अपनी अंतिम श्रृंखला में शानदार प्रदर्शन भी किया। 2008 में मोहाली में शतक जमाया और नागपुर में करीबी अंतर से चूके। ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जारी उस टेस्ट मैच में कप्तान धोनी के एक फैसले से दादा हैरान भी रह गए। मैच के आखिरी पलों में धोनी ने सौरव गांगुली से टीम इंडिया की कप्तानी करने को कहा था। धोनी चाहते थे कि गांगुली बतौर कप्तान ही विदा लें। धोनी के इस व्यवहार को मौजूदा BCCI अध्यक्ष आज भी याद करते हैं। इधर धोनी अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को बुलंदियों तक पहुंचा रहे थे, तो उधर संन्यास के बाद दादा बतौर कमेंटेटर, एक्सपर्ट और क्रिकेट प्रशासक खुद को नई चुनौतियों के लिए तैयार कर रहे थे। इस बीच मैदान पर माही का चौंकाना भी जारी था। कभी अचानक कप्तानी छोड़ देते तो कभी टेस्ट क्रिकेट से संन्यास का ऐलान कर देते। 2015 से 2019 तक बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन का अध्यक्ष रहने के बाद सौरव गांगुली ने उसी साल BCCI का उसी साल BCCI का अध्यक्ष पद संभाला। जब धोनी की कप्तानी में सौरव गांगुली के साल उन्नीस सौ बानवे से चले आ रहे सोलह साल पुराने करियर पर विराम लगा तो अब माही ने भी इतने ही साल खेलकर गांगुली की अध्यक्षता वाली BCCI के सामने अपना त्यागपत्र सौंपा। आपको बता दें, धोनी के संन्यास को बोर्ड अध्यक्ष ने एक युग का अंत बताया। गांगुली ने लिखा, वह देश और विश्व क्रिकेट के धुरंधर खेल के छोटे प्रारूप में उनके नेतृत्व कौशल की तुलना करना नामुमकिन है। वह नैसर्गिक प्रतिभा के धनी हैं। अपने करियर के शुरुआती दौर में एक दिवसीय क्रिकेट की बल्लेबाजी से हर कोई प्रभाव हर कोई प्रभावित था। हर अच्छी चीज़ का अंत होता है और यह पूरी तरह से शानदार रहा। उन्हें आने वाले विकेटकीपर्स के लिए मानक तय किए हैं। उन्हें मैदान से विदा लेने पर कोई पछतावा नहीं होगा। एक उत्कृष्ट करियर, मैं उन्हें जीवन की शुभकामनाएं देता हूं, दादा ने कहा। दो हज़ार सात टी ट्वेंटी विश्व कप जीतकर युवाओं के भीतर जोश भरने के लिए अट्ठाईस साल बाद दो हज़ार ग्यारह में एक दिवसीय विश्व कप दिलाकर सचिन तेंदुलकर का सपना पूरा करने के लिए दो हज़ार तेरह में चैंपियंस ट्रॉफी कब्जा कर अंग्रेजों को उन्हीं के घर में मात देने के लिए शुक्रिया माही।
धन्यवाद असंख्य यादें देने के लिए माही, धन्यवाद आपका। ऐसी तमाम खबरों के लिए, news के लिए, लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ।